तो चलिए सबसे पहले MySQL साफ्टर को डाउनलोड कर लेते हैं इसके लिए आपको कोई भी ब्राउजर ओपिन कर लेना है जैसे कि Chrome ब्राउजर एन Google में जाकर सर्च करना है MySQL यहाँ आप देश सकते हो MySQL का ओफियल ओपसाइड आ गया इसको ओपिन करना है यहाँ पे आपको MySQL Installer for Windows देखने को मिलेगा इसपर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक Online Installer देखने को मिलेगा और दूसरा Offline Installer जैसे कि यहाँ पर Offline Installer है तो इसके Download पे क्लिक करना है डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद यहां पर no thanks, just start my download का option आएगा, इस पर क्लिक करना है, इस पर क्लिक करते ही MySQL डाउनलोड होना इस्टार्ट हो जाएगा, जैसे कि यहां पर आप देख सकते हो, डाउनलोड हो रहा है, तो यहां पर मेरा डाउनलोड कंप्लीट हो गया, डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद इसको ओपिन करना है, ओपिन करने के बाद यहां पर yes या no करने के लिए अगर बोलेगा, तो यहां पर आपको yes कर देना है, तो finally आपके पास ऐसा इंटरफेस ओपिन कर आएगा, Choose a setup type यहाँ पर custom select करना है then next करना है अब यहाँ पर select product में हमारे पास MySQL server, applications and documents available है तो सबसे पहले MySQL server के plus पर click करना है और MySQL server को जो है इधर से यहाँ पर select करके arrow button से इस तरफ इसको drag कर देना है ठीक है जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं तो मैंने MySQL server को इधर drag कर दिया similarly अब आपको application में जाना है और MySQL workbench को भी right arrow से इस तरफ drag कर देना है and then MySQL cell में जाना है और cell को भी select करके इस तरफ इसे ही right arrow से drag कर देना है यहाँ पर आप देश सकते हैं यह तीनो select हो गया करना है जब तक यह तीनो status complete नहीं हो जाता ओके यहाँ देख सकते हैं तीनो का status complete हो गया अब आपको next करना है फिर से यहाँ पर next करना है अब यहाँ पर आपको type and networking आ गया है तो by default type and networking subset है यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है यहाँ भी just आपको next कर देना है authentication method बें यहाँ पर आपको दो option देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आपको पहला option जो है use strong password इसको select करके next करना है अब यहाँ पर account and roles में root user का password set करने के लिए बोल ला है तो यहाँ पर मैंने mysql 3 बार at the rate 3 बार hashtag 123 मैंने दे दिया ठीक है आप चाहे तो यह password भी use कर सकते हो यहाँ फिर आप अपने इच्छा अनुसर कोई भी यहाँ पर एक complex password जो है use कर सकते हो password देने के बाद आपको next कर देना है windows service है यहाँ पर भी आप next कर दो यहाँ पर server file permission माग रहा है तो यहाँ पर आपको यह वालो जो दिख रहा है yes grant full access इसको select करके again इसको next कर देना है यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है just simply execute पर click कर दो configuration जो है automatic सब पर जो है apply हो जाएगा तो यहाँ पर configuration पूरा complete हो गया अब आप finish पर कर दो यहाँ पर आप देख सकते हो configuration जो है वो complete हो गया तो आप simply अब यहाँ पर next कर दो and then again finish पर click कर दो finish होने के बाद automatically mysql cell and mysql workbench open होकर यहाँ पर आ जाएगा जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो याद रहे यहाँ पर अभी आपको mysql को logging नहीं करना है mysql को logging करने से पहले एक और setting है बहुत ही important setting है उसको आपको पहले setup कर लेना है तो इसके लिए आपको this pc में जाना है और यहाँ पर c drive को open करना है c drive के अंदर यहाँ पर आपको programs file देखने को मिलेगा तो program file को open करना है program file के अंदर यहाँ पर mysql नाम का folder मिलेगा इसको open करना है then यहाँ पर mysql server में जाना है mysql server के अंदर यहाँ पर आपको bin नाम का folder देखने को मिलेगा इसको open करना है अब यहाँ पर इस पर click करके इस path को जो है copy कर लेना है and सब को minimize कर देना है अब आपको Windows बटन को प्रेस करना है जैसे यहाँ पर variable टाइप करोगे यहाँ पर edit environment variables आ जाएगा इसको आपको open करना है यहाँ पर environment variable है इसमें जाना है यहाँ system variable में path पर double click करना है then new पर click करना है and यहाँ पर हमने जो path copy किया था उसको paste कर देना है and then ok and सबको यहाँ पर ok ok कर देना है finally installation and configuration हमारा complete हो गया अब मैं आपको mysql cmd में open करके दिखा देता हूँ अब root user से mysql को logging कर लेते हैं इसके लिए यहाँ पर लिखना है mysql space-u u for user space root root यहाँ पर हमारा root user का नाम है space-p enter कर देना है अब यहाँ पर यह password पूछ रहा है तो यहाँ पर हमने वो password दे देना है जो हमने configure करते टाइम set किया था जैसे कि मैंने set किया था mysql 3 वार add the rate 3 वार hashtag 123 यहाँ पर आप देख सकते है mysql successfully mysql database में logging हो गया अब मैं आपको workbench में भी logging करके दिखा देता हूँ तो यहाँ पर मैंने workbench को open कर लिया जो कि पहले से open हुआ था तो अब local instant पर click करना है यहाँ पर आपको और यहाँ पर आप password माग रहा है तो same password आपको दे देना है यहाँ पर भी क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे यह फूल वीडियोज लेकर आता रहता हूँ मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जय हिन बंदे मात्रम